हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा चश्मा दिखाऊंगा जिसमें कि 1.74 का सुपर हाई इंडेक्स ग्लास फिट है और साथ ही साथ इसकी power है माइनस साढ़े पाँच। मैं Abhishek Goyal, एक senior consultant optometrist and contact lens specialist हूँ। आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मेरे पास सबसे ज़्यादा ये क्वेरी में पूछा जाता था कि अगर हमारी power पाँच, साढ़े पाँच या छः नंबर के आसपास है और हम चश्मा बनवाएं तो उसकी थिकनेस कितनी निकलेगी। तो आज का वीडियो में मैंने यही दिखाने की कोशिश करी है कि अगर हम साढ़े पाँच नंबर का चश्मा बनवाते हैं तो उसकी थिकनेस कितनी निकलेगी। और दूसरा, मेरे पास से ऐसे कई सवाल लोग पूछते थे कि सर मैंने किसी बड़े चेन स्टोर से चश्मा बनवाया या मैंने किसी दूसरी दुकान से चश्मा बनवाया, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मेरा चश्मा मोटा बना है, उन्होंने हाई इंडेक्स नहीं डाला। तो तो मैंने वही दिखाने की कोशिश करी कि आपको कैसे आइडिया लग सकता है कि अगर आप 1.74 का शीशा लगवाते हैं तो उसकी जो साइड की थिकनेस होती है वह कितनी निकलेगी। तो यही इस वीडियो में मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया है कि अगर हम 1.74 शीशा लेते हैं तो उसकी साइड की जो थिकनेस है साढ़े पाँच नंबर में कितनी निकलेगी। और साथ ही साथ दोस्तों मैंने इस वीडियो में यह भी बताने की कोशिश करी है कि 1.56 और 1.74 में कितना डिफरेंस आता है, ये भी आपको देखने को मिलेगा। पहले मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि अनकट जो शीशे होते हैं, बिना कटे जो शीशे होते हैं, उनकी साइड की थिकनेस 1.56 और 1.74 साढ़े पाँच नंबर में कितनी रहेगी। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर हम इन शीशों को कटिंग कर देते हैं सेम फ्रेम के लिए तो कितना थिकनेस में फ़र्क आएगा, वह मैं आपको डिजिटल स्केल से भी दिखाऊंगा। और साथ ही साथ ये चश्मे में जब फिट कर देते हैं तो कितनी थिकनेस बाहर निकलनी चाहिए साढ़े पाँच में, वह भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये बहुत ज़्यादा डिटेल वीडियो मेरे को इसलिए बनाने की ज़रूरत पड़ी क्योंकि मेरे पास कई सारी क्वेरीज आती थी, ये पूछते थे सर पाँच नंबर साढ़े पाँच नंबर में अगर हम चश्मा बनाते हैं हमें पता नहीं लग पाता कि हमारी थिकनेस मोटी भी है या पतली है, कैसी रहेगी। तो आप मेरे पास इस वीडियो में अंत तक बने रहें और डिटेल वीडियो पूरी ध्यान से देखें तो आपको पता लगेगा कि हर इंडेक्स में अगर हम लेते हैं तो शीशा पतला निकलता ही है। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको अनकट शीशे, मतलब जो कि कट नहीं हुए, उनकी जो साइड की थिकनेस होती है 1.56 अगर हम इंडेक्स यूज़ करते हैं और 1.74 अगर हम इंडेक्स यूज़ करते हैं तो उसकी थिकनेस मैं आपको डिजिटल स्केल से दिखाऊंगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये 1.56 है, ये 56 साढ़े पाँच नंबर है। ये देख लेते हैं, ये इस तरह का शीशा रहेगा, ये देख सकते हैं।
ये इस तरह का शीशा है, मोटा शीशा। अब हम 1.74 का जो इसी नंबर का जो शीशा है वह देख लेते हैं। ये देखिए, ये इस तरह का है। ये दोनों देख सकते हैं आप, ये दोनों इस तरह के शीशे हैं। अब हम इसकी साइड की जो थिकनेस है वह देख लेते हैं। ये देखिए, एक मिनट, ये देखिए 7.9 के आसपास आ रही है। ये थिकनेस है, इसकी साइड की थिकनेस है अनकट शीशे की। और अगर हम 1.74 तो ये देख सकते हैं 6.3 के आसपास आ रही है। तो ये फर्क है दोनों में थिकनेस का, ये आप देख सकते हैं। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूं, ये आप देख सकते हैं। तो अभी हमने देखा ये वाली जो थिकनेस मैंने पहले लिखी हुई थी ये 6.3 mm के बीच में अप्रॉक्स है, और ये जो आपने देखा था 1.56 ये 8 या फिर 7.9 mm के आसपास आ रही थी। अब मैं आपको दोनों को जब ये कट हो जाएंगे शीशे तो मैं आपको दोनों कट शीशे दिखाऊंगा कि कितनी थिकनेस इनकी साइड की निकलती है कटने के बाद। तो दोस्तों अब मैं आपको, जैसे कि मैंने बताया था कि मैं 1.56 और 74 के कट शीशे, देखिए दोनों 74 ई की साइज़ के कट शीशे हैं, उनकी साइड की जो थिकनेस है उसमें कितना डिफरेंस आता है वो मैं आज आपको डिजिटल मीटर से बताऊंगा। पहले हम one point one point five six का थिकनेस देख लेते हैं कितना आता है। ये देखिए, ये देखिए, ये 4.4 इसकी थिकनेस आ रही है 4.4। तो हम यहाँ पर एक बार लिख लेते हैं 4.4 mm। और अब हम 1.74 की थिकनेस देख लेते हैं, साइड की थिकनेस कितनी आ रही है, कि कोई डिफरेंस आता भी है नहीं आता।
ये देखिए 3.4, ये आप देख सकते हैं 1.74 का जो है 3.4 आ रहा है। ये डिफरेंस है जो कि आप देख सकते हैं। ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये डिफरेंस है। ये वन पॉइंट, ये 1.74 है और ये 1.56 है। तो ये साइड की थिकनेस है। अब मैं इन दोनों को, अब मैं इन दोनों को आपको इस फ्रेम में डाल के दिखाता हूं कि दोनों सेम फ्रेम है, कि इनमें इनकी साइड से थिकनेस कैसी लगती है, क्योंकि 5 नंबर में हमें पता नहीं लग पाता कि 1.74 यूज़ करा गया या 1.56। अब मैं आपको इस फ्रेम में फिट करके साइड की थिकनेस दिखाता हूं। तो दोस्तों अब मैं आपको वही दो चश्मे जिसमें कि 1.74 का हाई इंडेक्स ग्लास फिट है और एक में 1.56 का ग्लास फिट है, मैं उन दोनों की साइड की थिकनेस और उनके बारे में डिटेल बताऊंगा। ये देखिए, ये 1.74 है और ये 1.56 है। पहले हम ऊपर से देख लेते हैं दोनों का व्यू। ये देखिए, ये है 1.74 और ये है 1.56। दोनों में 5.5 नंबर है। मैं इससे पहले आपको दिखा चुका हूँ कि जो, अ, अनकट लेंसेज की जो थिकनेस थी 7.9 थी और 1.74 की 6.3, और कट लेंसेज की भी मैं आपको दिखा चुका हूँ 4.4 थी और 1.7 की 3.4। अब मैं आपको इन दोनों की साइड से थिकनेस दिखाता हूँ कि कौन सी कितनी बाहर निकलती है और किसकी कैसी लुक आती है। तो ये देख लेते हैं दोस्तों, ये देखिए, ये है 1.74 वाला, ये देख सकते हैं आप, ये देख सकते हैं इसकी कोई भी थिकनेस बाहर नहीं है। मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, ये देखिए, कहीं से कोई थिकनेस बाहर ही नहीं है इसकी, ये देख सकते हैं। अब मैं आपको 1.56 की दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसकी देखिए, ये देखिए, ये डिफरेंस है, यहाँ से थोड़ी सी ये बाहर है। और इसको हम देख लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये थोड़ा सा बाहर है। अब मेन जो डिफरेंस है जिसका हम आइडिया लगा सकते हैं वो है इसकी साइड से थिकनेस की। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये जो है 1.74, इसकी साइड से कोई भी थिकनेस बाहर नहीं है। और ये वाला जो 1.56 है ये कम से कम 2 एम एम के आसपास बाहर निकला हुआ है चश्मे से, फ्रेम से। देख, देख सकते हैं ये कितना बाहर लग रहा है, कितना मोटा है और ये कुछ भी बाहर नहीं है। तो आप देख सकते हैं यही डिफरेंस है दोनों में। तो ये देखिए दोस्तों, ये है वो चश्मा जिसमें कि 1.74 का super high index glass fit है और उसकी power है साढ़े पाँच और ये एंटी ग्लेयर और साथ में ब्लू रे भी है। ये देख सकते हैं, ये है वो चश्मा। ये देख सकते हैं इसमें कोई भी साइड की रिफ्लेक्शन नहीं दिखेगी आपको। और जल्दी से हम इसकी सारा ओवरव्यू कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें कोई भी थिकनेस नहीं है बाहर। ये देख सकते हैं पूरा शीशा फ्रेम के अंदर है। ये इसका फ्रंट व्यू है, ये देख सकते हैं आप, ये इसका फ्रंट व्यू है। ये इसका साइड से व्यू है, कोई भी शीशा बाहर नहीं है। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है और बहुत ही ज़्यादा शीशा पतला भी है। ये देख सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये है वो चश्मा जिसमें कि 1.74 का super high index glass fit है और इसकी power है माइनस साढ़े पाँच। ये देख सकते हैं, बिल्कुल क्लियर आईज दिखेगी। और ये देखिए कोई भी रिफ्लेक्शन नहीं दिखेगी, कितनी अच्छी आंख दिख रही है इसमें, ये देखिए। और अब साइड से भी देख लेते हैं, ये देखिए साइड से भी बहुत अच्छा दिखेगा, शीशा बिल्कुल भी बाहर नहीं है। और ये फ्रंट से एक बार फिर से देख लेते हैं, ये देख सकते हैं।
तो दोस्तों अभी अभी आपने देखा है दो ऐसे चश्मे या दो ऐसे इंडेक्स जिसको मैंने आपको कंपेयर करके दिखाया कि 1.56 का अगर इंडेक्स लें और 1.74 का अगर हम इंडेक्स लें एक ही power में, तो थिकनेस का कितना फ़र्क रहता है, क्योंकि इसकी power कम थी तो डिफरेंस कम था, लेकिन फ़र्क था। कटने के बाद जो शीशे की जो थिकनेस थी उसमें भी 10 mm के आसपास का फ़र्क था। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क होता है एक चश्मा पहनने वाले के लिए। अगर आप लोगों में से भी इस तरह का कोई चश्मा बनवाना चाहते हैं तो मुझे whatsapp के थ्रू Contact कर सकते हैं। मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन एरिया में छोड़ दूंगा। आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।